वेलकम बैक टू एए आउनलाइन सॉलूशन तो आज हम लोग सोशल सैंस में जो पोल सैंस है पोलिटिकल सैंस है यानि कि राजनितिक विज्ञान है उसका हम लोग आज सब्जेक्टिव कोशन पढ़ने वाले हैं अपको पहले मुझे प्रोमिस करना पर एक सरी यह पांचों को सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए सब्सक्राइब जरूर कर लेगा और इंफोमेशन मिलेगा और इस से मुझे फॉलो कर सकते हैं नेचे इसका लिंक वगर दिया हुआ चलिए तो सब्सक्राइब कि सफलता के लिए कौन-कौन से अवशक शरत है लोकतंत्र की सफलता के लिए जो सब्सक्राइब कर लिए जनता के लिए पूरी आस्था हो पहली बात हो जनता को पहले लोगतंत्र पर कि विस्वास होना चाहिए कि कि जो गरीब होगा उसको सरकार मदद करेगी जह गुंडवा चोर होगा सरकार सदा देगी यह को आस्था का सबसे पहला बात है कि जो जनता को सबसे पूरी आस्था होना चाहिए पूरी विश्वास होना चाहिए कि हमारा जो नयाय के साथ होता है अन्याय के साथ नहीं होता दूसरी बात है सू सिक्षा सू सिक्षा मतलब अच्छी पढ़ाई अच्छा एजुकेशन जिससे मनुष्य अपने अधिकार और करतव का सही ज्यान पराप्त कर सके सूनिश्चित नागरी की ही अपने अधिकार का सही पर्यूप कर सकते देखिए लोगतंत्र में एक सू सिक्षा हो अच्छी सकते लोगं पढ़ते हैं तो लोगों को उसका क्या अधिकार है क्या फर्ज है क्या करतव देखिया है कि मुख्यां ॐसंदेने मेरे、 कौन तो इसको पता होता होता है कि कि पॉर देंगे कौन मुक्सया सही होगा कौन मेले में 서ед होगा जिसको भोड़ दोर के हमारे श्राइव का विकास करेगे हमारे देश को आगे ले जाएगा यही बात कोन जानेगा जो पढ़ा सुषिश्च्ण पदर करें ज memb Hank यह के महले में संकिल है न जरूरी की इसकी अस्थापना और कि जो सबस्zeptitesiler बराबर अगर थी को पैसा देया किसी को रोजगार आरतिक समानतां नहीं रहेगा तो राजनीतिक कोई भी काम हो गया अगर सभी लोगों को बराबर अधिकार मिलता है कि जो जितना ज्यादा टॉप करेगा अच्छा नमबर लाएगा उसी को मिलेगा अगर कैटेगराइज कर दे जाएगा कि इसको इतना इतने मुठा लेगा पचासे नमरें को पास हो जाएगा और को ऐसा जा अर्थिक समान्ता के सथापना होना मंगते हैं तौर्षा बात है अस्थानिय सवसासन के स्थापना हो इससे नागरें परद्धान मंत्री हो पुरा भारत के एक आदमी परधान मंत्री हो कहीं का कोई मुख मंत्री ना हो कोई मुख्या ना हो तो जो लोग होगा उसको पते नहीं है कि कैसा राजनितिक होता है कैसे क्या काम क्या था Hindu होता है इसमें हम हिस्सा करें किस्ष मेरा पता चलता है वहां की जागरु को वहां अपने आपको पर्ती बना लेता है कि हम भी शासन कर सकते हैं समाज की सेवा कर सकते तो आस्थाले इसको नोट कर लोगे मैं यहां पर स्क्रॉल करूंगा इसको नोट कर लिजाएगा ओके इसकी नमर यहां पर चार तक लेकिन इसको बस आप नोट जरूर कीजाएगा लेकिन नोट करके लिख करके आगे सवाल पड़ते हैं लोगतनता के क्या आउगुन है । आउगुन मतले हैं अवगुन मतले इसके सकते । पहला है समानता का सिध्धान्द आप प्रकिरतिक हैं नोट समझ रहेंने। मतले हैं समानता जो बराबरी का सब्लागरी को यहाई नगरी परकें लोगतंति में जो मुखे समांता कर रहता हैं यह लेकिन अगर यह समानता के सिधान की आप प्रकृतिक बोलता कि यह समान रूप से सबको नहीं देखा जा रहा है गुनों की बजाए संख्यां को महत देना आज कर लोगतंत्र वे क्या संख्यां को वाइलू देता है कि कि कितना है लोगतंत्र वे गुनों की बजाए संख्यां को अर्थिक महत दियाता है अगर पैसा वाला है या कुछ और वाला है उसके बहुत सरा दल है बना हुआ बहुत सरा लोग है उसके पास तो लोग उसका पावर को देखता है क्या है इतना पैसा अगलता सरकार का गथा को लेकिन ऐसा असल में नहीं होता है चुनाओं के बाद नेता जनता की परवार नहीं करें बिल्कुल एक अदम हकीकल बाथ है यानिकि सरकार चुनने से पहले जब वोटिंग होती है तो आपके घर पे आता है हाथ जोड़के बोलता है कि बाबु भाईया मुझे भोड दिजिए और मैं आपके महले का आपके गाउं का आपके छेतर का पूरा विकास करूँगा लेकिन जैसे ही वो नेता बन जाता है जो भी हो ना मुख्या जो भी बन जाता है तो चुनाओं के बाद कहां है जनता किधर है जनता क्या कर रहे कौन मर रहा क्या कर रहा कुछ भी परवान ही बस अपने से मतलब है तो यह देखने को मिलता है और आप अपने आखों से मात्री की निगाहों से देख रहे हैं ना चलिए आगे पढ़ते हैं अस्थिर तथा कमजोर सरकार यह लोगतंतर के खराबी है अगर तुरंत को एक एक जगह इस्थिर नहीं है कभी यह बदल जा रहा तो फिर यह बन जाएगा और अगले सामानी कि इससे दूतिन विधाय के धर चलाएं तो आपर यह बना लेगा तो आइस्थि रहो गया इससे सरकार कमजोर हो जाती है बहुत अलिए वह सरकार होता है दूतिन चार पार्टी आ मिलक बनाती है उसमें सरकार बहुत बदलती तो फिर उसका घड़ गया तो यह है लोकतंतर के याद रखेंगे तो आपको याद क्या रखना यह पॉइंट पॉइंट आपको यह पॉइंट अगर इस पॉइंट तो इतना तो पक्का है कि आप एक सी दूल लिखी दिजिएगा उसका यह वाला पॉइंट जो आप पर किया ना वो पॉइंट यहाद रखना है अब एक्जाम में जब लिखोगे ना तो इसको इस पॉइंट को अंडर्लाइन करते हैं अब इंग्लिस लवर देख लें आप जिसको राजनितिक विज्ञान करते ही पर रहे हैं देखे राजनितिक दल क्या है नेशनल पाटी है ना सामान ने तथा राजनितिक दल का आश्य आश्य को अर्थ ऐसी व्यक्तियों से है किसी भी समू से हो दो एक समान उद्देश के परात्य के लिए उसमें जितना भी विधायक होता है जितना भी अगर कि यहीं चाहेगा हर विदायक को हम कैसे मुखमंत्री बन जाए हमको अच्छा प्द कैसे मिल जाए हमको पोस्ट कैसे मिल जाए उसका यही उद्देश रहता है चाहे इसके लिए तुम दूसरा को मरवाना क्यों ना पड़े तो यह होता है यदि उस डल का उद्देश आपके कुछ दोसलों का गुरूप है आपको क्या मैंड होगा आपका मैंड होगा हमको कैसे नमबर लाना कैसे करना है तो अगर आपके गुरूप में आप सभी का यही मैंड बन रहा है मैंने कोई गुरूप है उसमें सभी का एक ही मैंड बन रहा है कि हमको कैसे आगे भरना है हमको कैसे बला सा बला मंत्री बन जाना है तो उससे दल को बोलेंगे राजनितिक दल लेकिन अगर माले हमारा पढ़ने वाले स्टूडेंट गूरूप है तो उसका सोच सुरी नहीं रह होता है गाना तो अ flexcape कारों के लिए करापो संस्बंदिद होता है आगर अगर ऐसा आ रहा है तो वह ढोले तो तो उसका क्रहें दल कि सवरह की की लिए एकड़ुट होते जानते बतें किसी भी राजंतिक पार्टी होते हैं उसमें जतना भी वएक्ति होता न करें interact तो ऐसा दल ऐसा समू को बोलेंगे राजनितिक दल आप इसका इंगलिस में देख लिए नोट कर लो इंगलिस वाली प्यारे स्टूडेंट चलिए लेकिन आप अगर याद है आपको तो तो अच्छी बात है याद नहीं तो याद कर लेंगे लेकिन आपके मन में एक सवाल हो सार अगर याद कर लेंगे क्या एक्जाम में सवाल आएगा यह वाला तो ऐसा कभी मत सोचे चुकि हम बोर्ड ऑफिसी बैठें नहीं हुए जो हम सेम तो सवाल और अगर होते भी तो नहीं देते हैं ना तो हम अब बतार इंपोटेंट सवाल बस इसको याद किजिए समझे देखिए समझना बहुत बहुत जोरूरी आज कल है दल बदल कानून क्या है आपने बहुत दर पढ़ा उपजिट्री में दल बदल कौन करता है विधायक करता है सांसत करता है अब देखिए यहां पर विधायकों और सांसतों के दल बदल को रोकने के लिए समिधान में दल बदल संसोधन कानून बनाएगा अब क्या हो ना कोई पार्टी बदल देता है नया विधायक इसमें चला गया इसको बड़ा मंत्री पोस्ट में रहा तो अपना पार्टी छोड़के दुसरा पाठीम चल गया विधायक में भी होता है विधायक होता है जो विधान सब्सक्राइब करता है तो अब दल बदल करेगा भाई तो तो सरकार ने कानून मां दिया क्या अगर कोई विधायक हो या सांसत जिस दल के परतिनिधी के रूप में बाचित होते हैं माली कोई आदमी है को रेल मंतरी बन गया ठीक है को मंतरी बन गया ठीक है यह कोई पोस्ट रेल मंतरी बन गया अब जो आदमी है वो जो विधाय मेले है जो माली की रेल मंतरी बन गया सांसत को एक सांसत है ठीक है और वह बन गया रेल मंतरी अब चाहता है आपने निरवाचन वाले दल को छोड़कर नए दल में जाना चाहता है अगर वो अपना दल चोड़के जाना चाहता है तो उसे अपनी सीट गवानी पड़ेगी उसका जीतावा ना खतम हो जाएगा है ना उसे अपने सीट गावानी पड़ेगी या दल-बदल कानून भारतिय राजितित में व्यास भश्यचार और अंकुष लगाने की जिसा में एक महत्रपुने कानून तो पता क्या चलता इसका विधायक इधर गया इसका विधायक इधर चल गया और उ जाता है तो इसका अपना सीट गवाना पड़ेगा जो उसका चुनाव जीता हुआ सीट ना वहां पर उसका सीट खतम हो जाएगा तो यह क्यों किया गया था कि भरस्टा चार ना अंकुष लगाया जाए इसलिए इंग्लिस वाले स्टुडेंट इसको नोट कर लिएगा वा तुम लोग फटाफट अब आगे सवाल परते पासमा सवाल इस सवाल को आपको जात करना एडिया कि महापार कास के बारे में संशित टिपनी लिखना है थोड़ा सा संशित इसके बारे में बताना शौर्ट नोट लिखना है ना चलिए दिखते बहुत ही जी है इतंपर यह परिशत का निर्मान नगर निगम चित्रों के विभिनवार्ण के कै만 दिवार्ण के द्वारा होता है और नगर परिषत है arma इसको काम उसका पांच सल करें और उसी में से जो कांसलर जो वाड लाव that only वाड कांसलर मैंसे एक चो वह होखो गाड़ मेर ओचागा एक उप महापोर नगर का पर्थम नागरिक माला रहता है जैसे भारत का देश का पर्थम नागरी किसको बोलाता है महापौर के अनुपस्ति में नगर परिश्द का कारे माउप महापौर करेगा अगर इसके काम के बारे बोला जा तो काम के बारे लिखना पड़ेगा करना यह सब लिख काम हैं महापौर काम भी आता चली इसको नोड कर लिजें और यह पर लिखना बहुत जरूरही नहीं तो आपको यादो औहाएं बहुत मुस्किल होगा अगर आपको आपको समझ में आ गया जैसे मैं समझाया हूं ऐसे ही समझा समझा कि आपको पढ़ना अपने दिमाग को सेरी बर्म जो है ना कि मैं परामस्तिस्क उसको समझाना है ओके तब वहां पे घोसेगा तब याद होगा और लिखिया आख में छप जाएगा तो आपको याद हो जागा तो आप लोग उम्मीद है इसको नोट कर लिए होगा सभी सवाल जो भी इंगली सिंद्री जो भी था इसको जैसा था तो आप पहली बरागार आज़े तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा और घंटे बजाएगा और लाइक कर रहे बीना जाना मत लाइक करके जाए बाइ